Israel ने जब से गाजा में hamas के खिलाफ अपना सैन्य ऑपरेशन शुरू किया है, तब से फिलिस्तीन के समर्थन में कई चरमपंथी संगठन Israel पर हमलावर हैं। सबसे कड़ी चुनौती लेबनान के hezbollah आतंकी संगठन से मिल रही है। hezbollah लड़ाके अब इजरायली बलों के लिए बड़ा खतरा बनते जा रहे हैं। ईरान समर्थित ये संगठन लगातार Israel के लिए मुसीबत खड़ी कर रहा है। यही वजह है कि गाजा में लड़ते लड़ते Israel सेना अब hezbollah लड़ाकों का भी सामना करने को मजबूर है। दोनों पक्षों की ओर से लगातार बमबारी और एयर स्ट्राइक की जा रही है। इस बीच लेबनान के इस्लामी प्रतिरोध hezbollah ने दावा किया कि उसके लड़ाकों ने दक्षिणी लेबनान में बड़े पैमाने पर इजरायली कब्जे वाली मेटुला बस्ती में जबरदस्त गोलाबारी कर भीषण हमला बोला है। दावा तो ये भी है कि hezbollah के इस हमले में इजरायली बलों की ओर से इस्तेमाल की जाने वाली दो इमारतें जमींदोज हो गई हैं। hezbollah ने बताया कि यह हमला दक्षिणी लेबनान कस्बों और गांवों पर इजरायली बमबारी के जवाब में हुआ है। बताया गया कि hezbollah के फाइटर्स ने कब्जे वाले लेबनानी कफर चौबा पहाड़ियों में रुवैसत अल आलम मिलिट्री साइट के साथ साथ एक इजरायली असेंबली पॉइंट पर भी तोपखाने से हमला किया है। hezbollah के हमलों की बौछार इन इवन मेनाकेम बस्ती के पूर्व में बसी एक अन्य इजरायली बलों की बस्ती को भी निशाना बनाने का दावा है। अपने ऑपरेशन की सीरीज के एक हिस्से के रूप में लड़ाकों ने राहिब मिलिट्री साइट पर इजरायली निगरानी उपकरणों पर भी जोरदार हमला कर नष्ट करने का दावा किया है। वहीं अरब न्यूज एजेंसी अल मयादीन की खबर की माने तो इजरायली हमले दक्षिणी लेबनानी गांवों और कस्बों पर जारी हैं, जहां एक इजरायली तोपखाने के गोले से लेबनानी सेना की चौकी पर हमला किया गया। इसमें धायरा शहर के आसपास के क्षेत्र को निशाना बनाया गया था। इजरायली तोपखाने की गोलीबारी ने बुर्ज अल मोलूक और अल हमामिस हिल के आसपास के इलाके को निशाना बनाया, जबकि इजरायली हवाई हमले ने अल जुबैन शहर को निशाना बनाया था। उधर इजरायली मीडिया ने शुक्रवार को कब्जे वाले फिलिस्तीन के उत्तरी मोर्चे पर टकराव के पैमाने से जुड़े आंकड़ों का खुलासा किया है। इसमें बताया गया कि उत्तर में लड़ाई बहुमोर्चे के टकराव का एक अभिन्न अंग है। इजरायली मीडिया ने hezbollah को हार से बहुत दूर मानते हुए दावा किया कि अब तक hezbollah ने 7 अक्टूबर से 3100 रॉकेट और मोर्टार और 33 विस्फोटक ड्रोन लॉन्च किए हैं। इसके अलावा hezbollah ने 100 से 500 किलोग्राम तक के लगभग 240 भारी रॉकेट दागे हैं, जिसने गंभीर नुकसान पहुंचा है।
इन बमों ने बेरानिट में अल जलील डिवीजन के हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया। Hezbollah ने कम से कम 700 एंटी आर्मर मिसाइलें लॉन्च की हैं, जिसमें से कुछ एडवांस हैं, जिसने न सिर्फ इजरायली सेनाओं की बस्तियों और फ्रंटलाइन पर अटैक किया, बल्कि मेरोन में एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट जैसे रणनीतिक ठिकानों में भी जबरदस्त तबाही मचाई। दावा है कि किर्यात शमोना और अन्य बस्तियों में हुए विनाश को देखकर netanyahu सरकार खासा सकते में है। इतना ही नहीं, एक साथ अलग अलग मोर्चों पर जूझने के चलते इजरायली बलों को काफी नुकसान भी झेलना पड़ रहा है। इजरायली अखबार की माने तो Hezbollah के पास 2 लाख रॉकेट, अलग अलग आकारों के करीब 1 लाख मोर्टार गोले और सटीक क्षमताओं वाले हजारों आधा टन रॉकेट गोले के अलावा हाइफा तक पहुंचने में सक्षम हजारों ग्रैंड रॉकेट है, जो एक ऐसा खतरा है जिसकी अभी तक अनुभव नहीं किया गया है।